हेलो फ्रेंड्स, मेरे इस palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीजें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूँगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊँगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फिंगर्स की लेंथ काफी अच्छी है, लेकिन सेटिंग में यहाँ पर काफी सारे गैप्स नजर आ रहे हैं मुझे फिंगर्स के बीच में, जो यहाँ पर शो करते हैं काफी ज्यादा इंडिपेंडेंट एंड जिद्दी टाइप की पर्सनैलिटी को। और इसी तरह का डिस्टेंस मुझे यहाँ पर भी नजर आ रहा है। इनकी जो माइंड की लाइन है और जो लाइफ की लाइन है बहुत ज्यादा लंबाई तक जुड़कर नहीं चल रही, तो काफी इंडिपेंडेंट टाइप की पर्सनैलिटी रहेगी, थोड़ा जिद्दी स्वभाव और अग्रेसिव टाइप का नेचर यहाँ पर रहने के चांसेस नजर आ रहे हैं। और अगर देखा जाए तो फिंगर्स की लेंथ यहाँ पर काफी अच्छी है, जो यहाँ पर इन्हें एनालिटिक टाइप की पर्सनैलिटी तो बनाती ही है। और आप देख सकते हैं इनकी सूर्य फिंगर की जो लेंथ है वो लगभग इक्वल है यहाँ पर गुरु फिंगर के। गुरु फिंगर की लेंथ में भी यहाँ पर मुझे कोई प्रॉब्लम नजर नहीं आ रही, फैमिली का सुख इन्हें मिलने वाला है। और अपोलो फिंगर यानी सूर्य फिंगर की लंबाई ज्यादा होने की वजह से ऐसे व्यक्ति थोड़े रिस्क टेकर होते हैं, एडवेंचरस टाइप की पर्सनैलिटी इनकी देखी जाती है। गुरु फिंगर का काफी अच्छी लंबाई में होना व्यक्ति को कामयाब तो बनाता है, लेकिन साथ ही साथ यहाँ पर थोड़ी सी ईगोइस्टिक टाइप की पर्सनैलिटी भी व्यक्ति की रह सकती है। ऐसे व्यक्ति अच्छी नॉलेज गेन कर सकते हैं, लेकिन अगर गुरु फिंगर लंबाई में हो तो लीडरशिप क्वालिटीज भी अच्छी होती हैं, लेकिन थोड़ी सी ईगो भी आ सकती है। और अगर देखा जाए इनकी सूर्य फिंगर को तो एडवेंचरस टाइप की पर्सनैलिटी, रिस्क टेकर और लाइफ के कई मामलों में थोड़ी जल्दबाजी कर लेते हैं और रिस्क ले लेते हैं, जिसकी वजह से कई बार बाद में नुकसान भी उठाना पड़ता है। और मरकरी को देखा जाए तो काफी अच्छी लेंथ में तो कम्युनिकेशन स्किल्स इनके काफी अच्छे होते हैं। जिन लोगों की मरकरी फिंगर की लंबाई अच्छी हो और मरकरी माउंट भी यहाँ पर मुझे एवरेज नजर आ रहा है, बहुत ज्यादा दबा हुआ नहीं है, तो कम्युनिकेशन स्किल्स में यहाँ पर कोई भी दिक्कत मुझे नजर नहीं आ रही। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके माउंट्स को और इनकी लाइंस को। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अगर मैं एक लाइन ड्रॉ करता हूं तो कुछ इस तरह की फिंगर्स की सेटिंग नजर आएगी, जिसमें मुझे कोई भी फिंगर ज्यादा लो सेट होती नजर नहीं आ रही। मरकरी फिंगर भी यहाँ पर अच्छी स्पेस लिए हुए नजर आ रहा है और यहाँ पर हल्की रेखाएँ हैं जो पार्शियल गर्डल ऑफ वीनस जैसी रेखाएँ नजर आती हैं, कुछ इस तरह की, जिसकी वजह से स्वभाव थोड़ा सा मूडी रह सकता है इनका। और अगर देखा जाए तो इनके मरकरी माउंट को चेक करते हैं तो मरकरी माउंट के ऊपर कोई भी मुझे इस तरह की बेनिफिशियल रेखा नजर नहीं आ रही। बेशक कम्युनिकेशन स्किल्स इनके अच्छे रहेंगे, लेकिन बिजनेस एक्यूमेन यहाँ पर थोड़ा सा वीक होता नजर आ रहा है। लेकिन उस कमी को भी पूरा करने के लिए यहाँ पर एक रेखा है जिसको हम बोलते हैं मरकरी लाइन, जो ओवरलैपिंग के साथ चलती हुई दिखाई दे रही है। मरकरी माउंट के ऊपर ऐसे कोई चिन्ह नहीं है, लेकिन मरकरी रेखा का मौजूद होना एक पॉजिटिव चिन्ह है जो यहाँ पर पॉजिटिव रिजल्ट्स इन्हें दे सकता है। सूर्य की बात की जाए तो सूर्य रेखा की लेंथ यहाँ पर काफी अच्छी है, काफी लंबाई में है। आप देख सकते हैं बहुत ही लाइट है रेखा, ये बहुत ज्यादा डीप कट नहीं है लेकिन मौजूद है, जिसकी वजह से इनकी जो सोशल सर्कल अच्छा रहेगा, फ्रेंडशिप अच्छी लोगों के साथ रह सकती है और काफी ज्यादा फ्रेंड्स इनके हो सकते हैं, क्योंकि सूर्य रेखा अच्छी होने से व्यक्ति का सोशल सर्कल बढ़ता है। तो ओवरऑल यहाँ पर अच्छे सोशल सर्कल की इंडिकेशन नजर आ रही है। और अगर शनि को देखा जाए तो शनि रेखा यहाँ पर मुझे कमजोर नजर आ रही है, क्योंकि शनि रेखा यहाँ से चलती हुई लगभग इस एरिया में आकर थोड़ी सी कमजोर पड़ रही है और उसके आगे जो शनि रेखा चल रही है कुछ इस तरह से कमजोर होकर आगे बढ़ती हुई और बहुत स्ट्रांग शनि रेखा नहीं है, जिसकी वजह से लाइफ में काफी स्ट्रगल व्यक्ति को करनी पड़ती है, काफी मेहनत रहती है और सिर्फ मेहनत करने पर ही ऐसे व्यक्ति को कामयाबी मिलती है, क्योंकि शनि रेखा अगर एक रेखा कंप्लीटली शनि माउंट तक पहुँचे तभी इसके बहुत ज्यादा अच्छे रिजल्ट्स की एक्सपेक्टेशन की जा सकती है। आगे देख सकते हैं इनका बृहस्पति माउंट, तो बृहस्पति माउंट के ऊपर एक आड़ी रेखा और एक प्रोग्रेस लाइन दोनों मुझे नजर आ रही हैं। सबसे पहले प्रोग्रेस लाइन दिखाना हूं, बहुत ज्यादा लंबाई में प्रोग्रेस लाइन नहीं है। और यहाँ पर अगर देखा जाए आड़ी रेखा, जिसको हम गुरु वल्या की फॉर्मेशन भी कहते हैं, लेकिन इसके बेनिफिट्स ओल्ड एज में चलकर होते हैं। गुरु वल्या जैसी फॉर्मेशन अगर कंप्लीटली बन जाए, अगर यह कंप्लीट एक इस तरह से कंप्लीट गुरु वल्या हो जाए कंप्लीट, तब इसके अच्छे रिजल्ट्स मिल सकते हैं। ओल्ड एज में चलकर व्यक्ति स्पिरिचुअल हो जाता है और धर्म कर्म के काम करने लगता है, लेकिन यंग एज में इसके बहुत ज़्यादा प्रभाव नहीं रहेंगे। नॉलेज गेन करने में यह गुरु वल्या, चाहे वो पार्शियल ही क्यों ना बन रहा हो, कुछ अच्छे रिजल्ट्स दे सकता है। तो यहाँ पर कुछ इस तरह का गुरु वल्या, जिसको हम रिंग ऑफ सोलोमन भी कहते हैं, वो बन रहा है, जो एक पॉजिटिव चिन्ह है। ओवरऑल मान सम्मान दिलवाता है समाज में। जैसे जैसे मैच्योरिटी बढ़ती है, मान सम्मान व्यक्ति का समाज में जरूर बढ़ता है। तो यहाँ तक हमने देखा इनके सभी माउंट्स को। तो चलिए आगे बढ़ते हुए मेजर लाइंस को चेक करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर बात करना चाहूंगा इनकी हार्ट लाइन की। आप देख सकते हैं हार्ट की लाइन यहाँ पर कुछ इस तरह का कर्व बनाते हुए बहुत ज्यादा ऊपर की तरफ लाइन नहीं मुड़ पा रही है, थोड़ी इमोशनल पर्सनैलिटी रहेगी इनकी, लेकिन यहाँ पर मटीरियलिस्टिक अप्रोच, सेल्फ सेंटर्ड अप्रोच भी नजर आ रही है मुझे, क्योंकि लाइन जो है रुक रही है नीचे शनि माउंट के आकर, बहुत ज्यादा आगे बृहस्पति माउंट तक नहीं पहुँच रही। अगर किसी की रेखा बृहस्पति माउंट पर पहुँच जाए तो लॉयल्टी देती है, ऑनेस्टी देती है, लेकिन शनि के नीचे लाइन का रुकना शो करता है सेल्फ सेंटर्ड टाइप की पर्सनैलिटी को। तो कुछ इस तरह के चांसेस रहेंगे, गुस्से वाला स्वभाव रह सकता है, क्योंकि यहाँ से एक रेखा निकलकर मंगल एरिया की तरफ बढ़ती है और मंगल एरिया भी यहाँ पर काफी प्रोमिनेंट है। अग्रेसिव टाइप की नेचर को भी यह शो करता है। ओवरऑल यहाँ पर कुछ रेखाएँ नीचे की तरफ निकलती हुई जो इन्हें थोड़ा इमोशनल भी बनाती हैं। इस तरह की ब्रांचेस नीचे की तरफ होना इमोशनल सेटबैक्स को दर्शाता है और ऐसे व्यक्ति को लाइफ में कई बार इमोशनल सेटबैक्स का सामना भी करना पड़ता है। आगे देखते हैं इनकी माइंड लाइन को। माइंड लाइन की फॉर्मेशन आप देख सकते हैं, यहाँ से शुरू होती हुई माइंड लाइन नीचे की तरफ डिप कर रही है, जो यहाँ पर व्यक्ति को इमेजिनेटिव बनाती है, डे ड्रीमर बनाती है। काफी ज्यादा इमेजिनेशंस ऐसे व्यक्ति की रहती हैं। और यहाँ पर कुछ इस तरह की रेखाएँ जो चंद्र एरिया से ऊपर की तरफ उठ रही हैं, यह शो करती हैं ट्रैवलिंग को या ट्रैवलिंग की डिजायर को। ऐसे व्यक्ति विदेश जाना चाहते हैं, विदेश घूमना चाहते हैं और इनके जो ये सपने रहते हैं ये पूरे भी होते हैं, क्योंकि अगर clear cut line moon area पर ऊपर की तरफ उठे तो ऐसे व्यक्ति को लाइफ में चांस भी मिलते हैं विदेश जाने के। और सबसे मेन चीज यहाँ पर इनकी जो लाइन है माइंड की वो नीचे की तरफ डिप कर रही है। नीचे की तरफ डिप करना यानी ओवर इमेजिनेटिव होना। ऐसे व्यक्ति सोचते बहुत ज्यादा हैं, डीप थिंकिंग रहती है और यही डीप थिंकिंग व्यक्ति को वैराग्य की तरफ भी खींचती है और साथ ही साथ डिप्रेशन जैसी दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है, अकेलापन ज्यादा रहता है लाइफ में। और ऐसे व्यक्ति अगर तो इस इमेजिनेशन को चैनलाइज कर लें, कोई राइटिंग की कैपेसिटी हो इनके अंदर या आर्टिस्टिक क्वालिटीज हो, कुछ डिजाइन करना, कुछ पेंटिंग करना, कुछ ऐसे गुण हों आर्टिस्टिक टाइप के, तब तो इन इमेजिनेशंस का एक चैनलाइज्ड वे से यूज किया जा सकता है और बढ़िया लाइफ में आगे बढ़ा जा सकता है। अदरवाइज यह ओवर इमेजिनेशंस व्यक्ति को कहीं ना कहीं डिप्रेशन की तरफ धकेलती हैं और लाइफ में दिक्कतों को बढ़ाती हैं। ओवरऑल माइंड शार्प रहेगा क्योंकि जो लंबाई है इनकी माइंड लाइन की वो काफी ज्यादा है। और यहाँ पर थोड़ी ज़िद्दी पर्सनैलिटी के रूप में भी देख पा रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पर बहुत क्लियर गैप है। इनकी दोनों रेखाएँ, अगर ये दोनों रेखाएँ एक लंबाई तक जुड़कर चलें तो व्यक्ति डिपेंडेंट होता है। अगर आपको दिखाना चाहूँगा, अगर ये दो रेखाएँ ऐसे एक लंबाई तक आगे तक जुड़कर चलें और उसके बाद से अलग-अलग हों, तब व्यक्ति 20-25 की एज तक डिपेंडेंट रहता है। लेकिन यहाँ पर इंडिपेंडेंट जल्दी होने के चांसेस नजर आ रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर सिक्सटीन सेवनटीन की एज के बाद ही ये दोनों रेखाएँ अलग-अलग हो रही हैं, तो अपने डिसीजंस यह छोटी एज से ही लेना शुरू कर सकते हैं। और थोड़ा सा अग्रेसिव नेचर, थोड़ा सा गुस्से वाला स्वभाव भी इनका रह सकता है। तो चलिए आगे देखते हैं इनकी लाइफ लाइन को। तो लाइफ लाइन यहाँ पर मुझे काफ़ी क्लियर नजर आ रही है। लाइफ लाइन एक अच्छा कर्व बनाती हुई और काफ़ी अच्छी लंबाई में, जो एज है इनकी काफ़ी लंबी रहने वाली है। माइनर यहाँ पर स्ट्रेस लाइंस हैं जिसकी वजह से थोड़े अप्स एंड डाउन्स का इन्हें सामना करना पड़ सकता है। बहुत डीप कट नहीं, लेकिन हल्की जो ऐसी छोटी रेखाएँ जो बार लाइंस होती हैं वो यहाँ पर मुझे इनकी लाइफ लाइन को डिस्टर्ब करती हुई थोड़ा सा नजर आ रही हैं, जिसकी वजह से माइनर दिक्कतें हेल्थ से रिलेटेड रह सकती हैं। और यहाँ पर अपवर्ड जाने वाली रेखाएँ मौजूद हैं जो इन्हें प्रोग्रेस भी दिलवाएंगी, लाइफ में अच्छी प्रोग्रेस भी रहेगी। शुक्र का अगर एरिया देखा जाए तो काफी उभरा हुआ, जिसकी वजह से कंफर्ट्स की तरफ इनका ध्यान ज्यादा रहेगा, भोग विलास की चीजों की तरफ अट्रैक्शन जो है इनकी ज्यादा रहने वाली है। लाइफ लाइन की लंबाई को देखा जाए तो लाइफ लंबी रहेगी, 80 प्लस की एज यहाँ पर इनकी रह सकती है। और मून एरिया यहाँ पर काफी सारी लाइंस की वजह से डिस्टर्ब हो रहा है। मून एरिया यहाँ पर माइंड लाइन के नीचे की तरफ झुकने की वजह से भी थोड़ा डिस्टर्ब हो रहा है, जो यहाँ पर आ, मन की शांति के लिए मानसिक सेटिस्फैक्शन यहाँ पर कम कर रहा है। तनाव जैसी स्थितियां लाइफ में थोड़ी बहुत इन्हें झेलनी पड़ सकती हैं। और यहाँ पर शुक्र का काफ़ी ज़्यादा उभरा हुआ होना भी इसको हम बहुत ज़्यादा पॉजिटिव नहीं मानेंगे, क्योंकि बहुत ज़्यादा एग्जॉल्टेड या ऊपर की तरफ उभरा हुआ शुक्र माउंट व्यक्ति को खर्चीला बनाता है। ऐसे व्यक्ति अपनी आय से ज़्यादा, इनकम से ज़्यादा भी खर्चे कई बार कर देते हैं, जिसकी वजह से फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स का भी ऐसे लोगों को सामना करना पड़ सकता है। तो यह कुछ एनालिसिस है इनके हैंड के बारे में, और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।